Hello dear students, welcome you on General Study Preparation and uh, today we will discuss about the next part of the tense that is past perfect continuous. In the previous video we have discussed about the past uh, perfect और उसमें हमने समझा था कि जो पास्ट परफेक्ट है उसके बेसिक रूल्स क्या है उसके बेसिक प्रिंसिपल्स क्या रहते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम समझेंगे pastperfectontinuous के बारे में। pastperfectontinuous क्या होते हैं कि ऐसे कार्यों के बारे में या ऐसे क्रिया के बारे में बात करते हैं जो कि, कि बीते समय में कार्य जारी रहने के बारे में बोध करता है, यानी कि बताता है, ठीक है, जो हमने कार्य बीते समय में जारी रखे थे उनके बारे में ये बताता है। इस टेंस में अगर हिंदी वाक्यों के अंत में देखें तो यह वाक्य रहा था, रही थी, रहे थे आदि शब्द से आते हैं। जैसे कि मैं इसमें सेंटेंस लिखा है कि मैं एक घंटे से अपनी किताब पढ़ रहा था या राधा सोमवार से स्कूल जा रही थी। तो ऐसे वाक्यों को इसमें आप देख सकते हैं कि वो किस पार्ट्स में रहेंगे, आपके pastperfectontinuous में रहेंगे। इसी तरह से अगर आप देखें तो इन वाक्यों के अनुवाद करते समय निश्चित समय के लिए, यानी कि जब हम किसी पॉइंट ऑफ टाइम की बात करेंगे तो आप वहाँ पे सिंस का इस्तेमाल करेंगे। अगर आप किसी पीरियड ऑफ टाइम की बात करेंगे तो वहाँ पे आप फॉर का इस्तेमाल करेंगे। यानी कि जब मैं निश्चित समय यानी कि पॉइंट ऑफ टाइम को दिखाने के लिए सिंस का यूज़ कर सकता हूँ। और जैसे कि एग्जांपल के तौर पे अगर देखेंगे आप सिंस कहाँ कहाँ लग सकता है, जैसे कि since ten o'clock, since Monday, since morning, since nineteen eighties etcetera. इसी तरह से अगर मैं किसी पीरियड की बात कर रहा हूँ, किसी समय के अवधि की बात कर रहा हूँ, तो उस कंडीशन में मैं फॉर का इस्तेमाल कर सकता हूँ। और फॉर के एग्जाम्पल अगर देखेंगे आप यूज़ करने के तो इसमें रहते हैं जैसे कि for two years, for three days, for one month, for two hours etcetera. तो ये सभी तरह के क्या इसके एग्जाम्पल में आते हैं। इसके बाद अगर मैं बात करूँ फॉर्मूले की, तो फार्मूला इसका क्या रहता है कि जब हम सेंटेंसेस बनाएंगे pastperfectontinuous के, सिंपल सेंटेंस बनाने का जो फार्मूला है वो रहेगा आपका कि सब्जेक्ट प्लस हैड बीन, ठीक है, इसमें आपकी जो हेल्पिंग वर्ब है वो क्या लगाएंगे, had as a helping verb लगाएंगे। उसके बाद इसमें बीन आएगा, फिर इसमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का ही इस्तेमाल किया जाएगा, प्लस आई एन जी का भी इसमें इस्तेमाल होगा, प्लस ऑब्जेक्ट होगा सेंटेंस के अंदर दिया हुआ तो वो भी लगाना है। साथ ही साथ इसमें सिंस और फॉर का इस्तेमाल किया जाता है फॉर द टाइम बीइंग, ठीक है, जो कि समय को दर्शाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अब हम इसमें वन टू वन सेंटेंसेस बनाने की कोशिश करेंगे कि कैसे कैसे सेंटेंस या वाक्यों को आप परफेक्ट pastperfectontinuous में बना सकते हैं। जैसे कि अगर सिंपल सेंटेंस या अफर्मेटिव या पॉजिटिव सेंटेंस की बात करें तो इसमें आप लिख सकते हैं कि वह दो घंटे से स्टेज पर गाना गा रही थी, यानी कि she had been singing a song on the stage for two hours. ठीक है कि वह स्टेज पर दो घंटे से, आप यहाँ पे समय की बात कर रहे हैं, पीरियड ऑफ टाइम की बात की, यहाँ पे किसकी बात हुई, पीरियड ऑफ टाइम की बात हुई। तो पीरियड को दर्शाने के लिए आप यहाँ पे फॉर का इस्तेमाल करेंगे। अगर यहाँ होता कि वह सुबह से स्टेज पर गाना गा रही थी तो इसमें आता कि she had been singing a song on the stage since morning. ठीक है, तो यहाँ पे सिंस मॉर्निंग का इस्तेमाल किया जाता। इसके बाद अगर हम बात करें, ठीक है, दूसरे वाक्यों की, दूसरे वाक्य में लिखा कि हम सोमवार से स्कूल जा रहे थे, तो इसका मतलब है कि we had been going to school since Monday. देखिए यहाँ पे अब सिंस का इस्तेमाल किया गया है। ठीक है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे पॉइंट ऑफ टाइम की बात हुई है, एग्जैक्ट जो हमारे पास पॉइंट के बारे में ये यहाँ पे बता रहा है। तो इस तरह से आप इस वाक्य को बना सकते थे। उसके बाद जो नेक्स्ट सेंटेंस है वो लिखा गया है कि वे दोनों भाई दो घंटे से अपने खेत में पानी दे रहे थे। दोज टू ब्रदर, ठीक है, यानी कि वे दोनों भाई, यानी कि दोज टू ब्रदर, ये सब्जेक्ट हो गया हमारे पास, हैड हेल्पिंग वर्ब हो गया, बीन वाटरिंग, ठीक है, वाटर का आईएनजी के साथ अगर हम कन्वर्ट करेंगे तो ये बन जाएगा watering their field for two hours. ठीक है, तो इस तरह से आप अलग-अलग तरह के वाक्य बना सकते हैं। इसमें नेक्स्ट वाक्य है जो सेंटेंस है, मैं सुबह से पार्क में टहलता रहा था, यानी कि मैं सुबह से पार्क में क्या कर रहा था, टहल रहा था, घूम फिर रहा था। तो इस वाक्य को बनाने के लिए इंग्लिश में आप कैसे लिखेंगे, I had been walking in the park since morning. क्या लिखा मैंने, I had been walking in the park since morning. तो इस तरह से आप वेरियस टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस इसमें बना सकते हैं। अब जो इसमें नेक्स्ट सेंटेंस है हमारा वो है कि वह लड़की सन उन्नीस सौ पचानवे से इस शहर में रह रही थी, यानी कि इसका अगर हम देखें तो वह लड़की मैं किसी थर्ड पर्सन की बात कर रहा हूँ, तो यहाँ पे आप लिखेंगे that girl had been living in the city in this city since 1995। तो ये हो गए हमारे पॉजिटिव सेंटेंस। अब बात करते हैं नेगेटिव सेंटेंस, यानी कि नकारात्मक सेंटेंसेस बनाने की, कि आप नकारात्मक सेंटेंसेस कैसे बना सकते हैं और उसके जो बेसिक प्रिंसिपल रहेंगे या रूल्स रहेंगे तो वो क्या रहेंगे। तो नेगेटिव सेंटेंस बनाने के लिए आपको सब्जेक्ट एज इट लिखना पड़ता है, हेल्पिंग वर्ब भी सेम ही आएगी, हैड इसमें क्योंकि pastperfectontinuous में हम सभी पर्सन के साथ had as a helping verb लगाते हैं। उसके बाद इसमें नॉट नेगेटिव शो करने के लिए बीन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, ठीक है, I N G plus object plus since and for plus time, जो टाइम रहेगा आपके पास उसके साथ उसको टाइम को हम इसमें मेंशन कर देंगे।
जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर से हम देखेंगे कि मोहन दो घंटे से अपनी किताब नहीं पढ़ रहा था, तो इसमें क्या लिखा है मैंने कि Mohan had not been reading his book for two hours, या तुम्हारा भाई दो घंटे से इस कमरे में नहीं सो रहा था, your brother had not been sleeping in this room for two hours. तो इस तरह से आप वेरियस टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस बना सकते हैं। मैंने यहाँ पे पाँच पाँच सेंटेंसेस बनाए हैं, ठीक है। तो आप इसको पढ़ सकते हैं। अगर आपको ज़रूरत है तो इसके लिए आपको क्या करना है कि कमेंट सेक्शन में मुझे बताना है कि आप ये पीडीएफ चाहते हैं, तो डेफिनेटली आपको मैं ये पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा। मेरे पिताजी दस मिनट से अखबार नहीं पढ़ रहे थे, तो इसका कैसे बनेगा, my father had not been reading the newspaper for ten minutes. तो इस तरह से आप वेरियस टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस बना सकते हैं और बड़ी आसानी से इंग्लिश सीख सकते हैं। इसके बाद इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस की अगर हम बात करें, जब वाक्यों में शुरू में क्या दिया हो, क्या से हो दिया हुआ, तो ऐसे वाक्यों को आप इंटेरोगेट करते हैं। और इसका जो रूल रहता है वो रहता है कि आप जो हेल्पिंग वर्ब है वो सब्जेक्ट से पहले लिख देते हैं, had plus subject plus been plus verb की first form plus I N G plus object plus since for and time. तो यहाँ पे मैंने लिखा कि क्या तुम्हारी बहन सुबह से इस कमरे में सफाई कर रही थी, had your sister been cleaning this room since morning, ठीक है। तो इस तरह से दूसरा सेंटेंस क्या है यहाँ पे, दूसरा सेंटेंस अगर हम ये पढ़े कि क्या पुलिस दो घंटे से चोर का पीछा कर रही थी, तो इसको आप लिख सकते हैं कि had the police been running after, ठीक है, रनिंग आफ्टर पीछा करने के लिए हम क्या लिखते हैं, running after the thief for two hours. तो इस तरह से आप इंटेरोगेट कर सकते हैं, यानी कि सवाल बना सकते हैं। Various types of question you can form with using had as a helping verb before the subject. क्या वह सुबह से घर की सफाई कर रही थी, ठीक है, had he been cleaning the house since morning. इसके बाद आप इंटेरोगेट और भी कर सकते हैं। इंटेरोगेट में अगर आप दूसरे जो क्वेश्चन वर्ड्स रहते हैं हमारे पास उसका इस्तेमाल करें। क्वेश्चन के लिए क्या रहते हैं हमारे पास, डब्ल्यू एच वर्ड्स रहते हैं, ठीक है, या एच वर्ड्स रहते हैं। डब्ल्यू एच में जैसे what, why, where, how, whose, whom, ये सभी तरह के वर्ड्स इसमें आप इंक्लूड करते हैं। तो इसमें क्या है, जो क्वेश्चन वर्ड्स होगा वो सबसे पहले लिखा जाएगा, उसके बाद हेड लिखा जाएगा, उसके बाद सब्जेक्ट लिखा जाएगा, उसके बाद बीन, उसके बाद वर्ब की first form with I N G plus object plus since and for and time. तो ये इसका प्रोसेस होता है लिखने का। उसके बाद अब देखिएगा अगर इसको सेंटेंस बनाने के लिए कि तुम पिछले हफ्ते से वहाँ क्या कर रहे थे, तो इसमें मैंने क्या लिखा है कि तुम पिछले हफ्ते से वहाँ क्या कर रहे थे, तो इसको कैसे लिखा है, क्या यहाँ पे क्या पूछा मैंने, ये इंटेरोगेट क्या भी है और यहाँ पे कर रहे थे, ठीक है, ये दोनों चीज़ें पूछी गई है। तो क्वेश्चन में पूछा गया तो इसमें लिखेंगे what had you been doing there since last week. क्या लिखा मैंने, what had you been doing there since last week. उसके बाद उसे दस मिनट से कौन बुला रहा था, ठीक है, तो इसका इंग्लिश कैसे होगा, who had been calling him for ten minutes, यानी कि दस मिनट, दस मिनट का मैं पीरियड ऑफ टाइम की बात कर रहे हैं यहाँ पे। उसी तरह से रजिया को छः महीने से इंग्लिश कौन पढ़ा रहा था, तो इसका ट्रांसलेशन कैसे होगा, who had been teaching English to Razia for six month. ठीक है कि सिक्स छः महीने से कौन पढ़ा रहा था। उसी तरह से अगर आप नेक्स्ट सेंटेंस की बात करेंगे तो नेक्स्ट सेंटेंस में आप देख पाएंगे कि छः महीने से इस बच्चे की देखभाल कौन कर रहा था, who had been caring this child for six month. तो इस तरह से आप वेरियस टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस कर पाए हैं और इसको हमने बड़ी अच्छी से डिटेल में समझ लिया है। ठीक है, अगर आपको फिर भी किसी तरह का कोई डाउट रहता है या सवाल रहता है तो आप पूछ सकते हैं। अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। Thanks to watch this video.